देशी मीची तरका में आप सभी का स्वागा था अज देख सकते हैं कच्चा आम है इसे छेल लिए हूँ और इसको कूचा अचार बनाना है देखे रखे रखे थोड़ी सी पीली हो गई है आम अगर तुरंद बना लेती तो साइद पीली-पीली नहीं होती आम अगर देखिए गूचा अचार बनाने का तरीका कैसा है मेरा अब चलते हैं गस्ते हैं क्योंकि नहीं इसमें अचार कट करके तो आप सभी लोग बहुत बर बनाए हो अ की इस तरीके से कूछा अचार एक बार जरूर अप्स्ट्राय करके देखेगा बना करके कि किस तरीके से बनती है और कैसा लगा कि देखें आंप कट करके तो बनाते हैं तो नुर्मल तरीका है सब इस जानते हैं इसकी मिठी चक्ने भी बनाए था आप लोग भी देखे थे आप ये कूचा आचार जिसे की आप इसको कट करके आप किसी चीज से आप हूच सकते थे पर मैंने कूची नहीं हूँ यहापर मैं घस कदुकस से घस दे रही हूँ और घसने के बाद इसको मैं अचार डालूंगी देखिएगे क्या क्या मैं डालूंगी इसमें कि थोड़ी सी गीली हो गई है आम मेरी खरीदी थी उसमें तुरन बनाई रहती तो दिकत नहीं होती पर मैं थोड़ दी थी दो दिन इसलिए इस तरीके से हो गई है देख सकते हैं इस तरीके से घसा जाएगे और पीली नहीं होती थोड़ी दिन नहीं होता तो सफेद राता और क्योंकि पीली हो चुकी है घसे ज़ेह क्याँ देख सकते हैं से घसाने के बाद इस तरीके से हो जाएगे जोखी मेरे आम जो है पिली पिली हो चुकी थी इसलिए इस तरीके से पिली पिली यह तो आप शिलुउर्यट में जैसे कुछ सकते हैं, या उखली में कुछ सकते हैं, और कुछने के बाद कुछ आचार आप इजी से डाल सकते हैं, ऐसी नहीं है कि खराप हो जाएगी, बहुत जल्द ही, आप तुरंद भी खा सकते हैं, एक गंटा बार भी खा सकते हैं, कभी भी खा सकते हैं, और सालों भर र आप नमक हल्दी सब कुछ डालते हैं यह देख सकते हैं मसाला है मेरी यह हल्दी है नमक है मिर्चा है लाल मिर्चा और यह चाट मसाला है और दिये धनिया है यह सारे मसाले को मैं इसी में डालोंगे यही अंजार में इस तरीके से सारा आप मिला दीजिए इस तरीके से कुचा चरबा बनाने के लिए कोई मेहनत नहीं है और कोई प्रोब्लम नहीं है तेल है वैं तेल को गरम करके डालोंगी क्योंकि मसाला तो मैं मिलाई नहीं है पर मैं डालूंगी तेल को गरम कर दूंगी तेल करके डालने अचार कभी भी खराप नहीं होती है इसलिए जब भी आप अचार बनाए तो उसमें तेल अब गरम करके ही डाले यह देख सकते हैं कि मैं तेल इसमें गरम करके डाल रही हूं इस तरीके से अचार को मिला देना है सारे मसाले में अब मैं थोड़ी एक घल्टा के लिए मैं धूप में इसको रख दोंगी ताकि इसमें जो पानी है वह इजी से निकल जाए पानी जो आम का पानी छोड़ती है वह आपको अराम से निकल जाएगी इसमें इसमें देखिए मैं तेल को और थोड़ी सी डाल देती तो अचार जो है जब बसात आने लगती है इसे तो कुछ नहीं होती है पर बसात जब आने लगती है तो इती होने लगता है खराप फुपंदी आ जाती है उपस खराप हो जाती है इसलिए आप जब भी आप बनाए तेल को गरम करके ही डाले इस तरीके से डालने से क्या होता है कि आजार कभी खराप नहीं होते हैं अब देख सकते हैं कसूरी में थी है मैं इसमें डाल देती है आचार बहुत चटपटी बनती है और बहुत ही जरूची ले करके अगर आप खाते होना तो बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही अच्छी लगती है आचार यह देखिए कैसा लगा अचार जरूर ट्राइ करिएगा एक बर बना करके देखिएगा और चैनल को लाइक शस्क्राइब करिएगा जरूर एक बढ ट्राइ करिएगा अच्छी लगे तो आम कट करके तो आप लोग बहुत बार बनाए होंगे पर इस तरीके के अचार मैं पहली बार बनाए हूँ और एक बार जरूर ट्राय करके देखेगा कि बहुत ही अच्छी लगती आप किसी भी चीज़ के साथ आप थोड़ी सी ले करके आप खा सकते हैं कैसा लगा अच्छा जरूर लाइक चेर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा